नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसे पीछे की बार में आपको मैंने बताया था कि ASTROLOGY का हमने पूरा एक सिलेबस बना के स्टार्ट किया है, from very beginning to advance, यानी स्क्रैच टू एडवांस पूरा लेके हम लोग चलेंगे, इसको कंसेप्ट टू कमीशनिंग तक लेके चलेंगे इस चीज को हम लोग। तो वही चीज के अंतर में मैं आपको थोड़ा सा ASTRONOMY के बारे में हिंट दे रहा था लास्ट क्लास के अंदर कि ASTRONOMY क्या है और कैसे हम लोग ग्रह हमारे कौन कौन से हैं, आंतरिक ग्रह कौन से हैं, बाह्य ग्रह कौन से हैं, और वो जो प्लैनेट्स हैं वो प्लैनेट्स हमारे कितना टाइम लेते हैं अपनी धुरी पे घूमने के लिए, कितना टाइम लेते हैं सूर्य के चारों ओर घूमने घूमने में। तो वो सब चीजें मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताई। लॉन्गिट्यूड क्या है, लैटिट्यूड क्या है, ये बहुत जरूरी चीजें होती हैं, ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया। तो ये ध्यान रखना बड़ा आवश्यक है कि आपको लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड का ज्ञान होना चाहिए। इनको लॉन्गिट्यूड को क्या बोलते हैं हिंदी में, थोड़ा मुझे इसका आइडिया नहीं है, मेरे ख्याल अक्षांश बोलते हैं शायद, और लैटिट्यूड को देशांतर बोलते हैं। बट फिर भी लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड का आप थोड़ा ध्यान रखिए और उसको कोशिश कीजिए कि समझने का। अगर आपने वीडियो लास्ट वाला ना देखा हो तो कृपया उस लास्ट वाले वीडियो को एक बार देख लें। खैर हम आगे चलते हैं। आज हम पढ़ा रहे हैं कि अब आता है बहुत चीजें हैं। देखिए ASTROLOGY में क्या होता है कि हम लोग जब बनाते हैं सॉफ्टवेयर में डेटा एंट्री करते हैं तो उसके अंदर टाइम डालता है, हम लोग टाइम डालते हैं कि भाई किस समय बच्चा पैदा हुआ। तो वो जो टाइम होता है वो टाइम हमारा होता है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। आठ बजे किसी का आ, मतलब जब बच्चा पैदा हुआ, सपोज कीजिए कोई दिल्ली में जातक पैदा होता है, बच्चा पैदा होता है और वो आठ बजे का वक्त है, तो उसका जो पैदा होने का समय है, बर्थ टाइम है, that is eight A M I S T, यानी eight A M Indian standard time. लेकिन जब हम लोग कुंडली बनाते हैं इसी टाइम से, इसी प्लेस ऑफ बर्थ से जब हम लोग कुंडली बनाते हैं, तो कुंडली बनाने के लिए हमको आईएसटी की नहीं, हमको लोकल मीन टाइम की जरूरत पड़ती है। लोकल मीन टाइम अलग अलग होता है, शायद मैंने आगे बताया है लोकल मीन टाइम क्या होता है। हर जगह का लोकल मीन टाइम अलग होता है। आईएसटी तो एक स्टैंडर्ड टाइम है। आईएसटी इसलिए बनाया गया है पूरे देश के लिए, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम इसलिए बोलते हैं कि आप यहां पर हैं चाहे मणिपुर में हैं, आप यहां पे हैं चाहे गुवाहाटी में हैं, आप चाहे दिल्ली में हैं चाहे बनारस में हैं, सब जगह एक ही समय आपको बताएंगे। आप दस बजे अगर हैं तो दस बजे आपकी घड़ी बताएगी, एवरीवेयर दस बजे घड़ी आपकी बताएगी। कोई ऐसा नहीं है कि नॉर्थ ईस्ट में है तो आपकी घड़ी साढ़े दस बता रही है किसी पर्टिकुलर समय पे, और दिल्ली में है तो आपकी घड़ी दस बजे बता रही है, ऐसा नहीं। लेकिन टाइम डिफर होता है, टाइम डिफर होता है। इवन दिल्ली से गाजियाबाद के टाइम में पंद्रह बीस मिनट का टाइम डिफर हो जाता है।
तो ये सब चीजें बहुत ध्यान देने वाली बात है कि टाइम डिफर जो होता है उस टाइम डिफर को कैसे आप लोग लगाएंगे और कैसे उसको समझेंगे लोकल मीन टाइम को। तो लोकल मीन टाइम को हमको निकालना पड़ता है, लोकल मीन टाइम की वैल्यू निकालनी पड़ती है और उसके बाद हम लोग कुंडली में जो बनाते हैं, अब कुंडली में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है लगन। अभी आप लोग शायद नहीं समझें, जो नए नए विद्यार्थी हैं उनको इतना आइडिया नहीं लगेगा कि लगन क्या होता है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो आपको सब चीजों का आइडिया हो जाएगा, लेकिन फिर भी कुंडली में बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है लगन। तो लगन निकालने के लिए आपको लोकल मीन टाइम की जरूरत पड़ती है। अब इंडियन स्टैंडर्ड टाइम क्या है? इंडियन स्टैंडर्ड टाइम क्या है कि पर्टिकुलर प्लेस पे हम लोगों ने क्या किया है, अब लोकल टाइम जैसे हमने बताया आपको प्लेस टू प्लेस डिफर करता है, हर प्लेस टू प्लेस पे लोकल टाइम डिफर करता है। कहीं पंद्रह मिनट का फर्क है, यहाँ से गुवाहाटी जाओ तो गुवाहाटी जो है वो क्या नाम है, पंद्रह आधा घंटे का पौने घंटे का फर्क पड़ जाता है। तो वो वो जो फर्क है, जैसे आप खुद भी देखते हैं कि भाई हमारा इंग्लैंड में टाइम जो है, अगर यहाँ पर हमारे बारह बज रहे हैं तो इंग्लैंड में इस वक्त कितना टाइम हो रहा होगा, साढ़े पांच घंटे पीछे होगा इंग्लैंड का टाइम। तो ये सब चीजें वेरी करती हैं, वो वहां का टाइम है, इंग्लैंड का टाइम है, तो ये टाइम वेरी करता है। तो उस सब टाइम को वेरी, जो टाइम वेरी कर रहा है उस टाइम के वेरिएशन को खत्म करने के लिए एक स्टैंडर्ड टाइम बना दिया कि भैया पूरे भारत में आप जहां भी रहो, चाहे आप नॉर्थ ईस्ट रहो चाहे आप दिल्ली रहो, आपका टाइम एक ही रहेगा। आप बात करेंगे अगर दस बजने हैं तो हर जगह पे घड़ी दस बजे का समय ही दिखाएगी। ऐसा नहीं जी कि आपका लोकल मीन टाइम साढ़े नौ है तो आपकी घड़ी साढ़े नौ दिखाएगी और दिल्ली में घड़ी दस बजे दिखाएगी। तो ये चीजें बहुत जरूरी होती हैं। तो ये जो स्टैंडर्ड टाइम जो बनाया गया था इंडिया का, वो 1906 में बनाया गया। 1906 में इंडियन का स्टैंडर्ड टाइम बनाया गया था, 1906 में एडी में। When it was decided that longitude जो है हमारे इंडिया, उसका इंडिया का 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट का हमारा लॉन्गिट्यूड बताया गया कि 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट ये हमारा लॉन्गिट्यूड है। लॉन्गिट्यूड जो मैंने आपको पीछे लेक्चर में पढ़ाए हैं, नया ध्यान हो तो आप एक बार देख लीजिएगा। और उसको हम लोगों ने माना कि वो हमारा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है उसके ऊपर। इसके बाद अब आप ये जानते ही हैं कि जो हमारी पृथ्वी है वो 360 डिग्री घूमने में 24 घंटे लेती है। यानी अपनी पृथ्वी अपने जो धुरी पे घूमती है वो कितना टाइम लेती है, वो 24 आवर्स लेती है, वो आपको बताया। तो 360 डिग्री घूमती है 24 घंटे में, तो 15 डिग्री कितनी देर में घूमेगी, तो उसके लिए हम या ये या हम यूं कहें कि एक घंटे में कितनी घूमेगी, 24 घंटे में घूमती है 360 डिग्री, तो एक घंटे में कितनी घूमेगी, एक घंटे में घूमेगी 15 डिग्री। 360 को 24 से डिवाइड किया तो हमारा 15 डिग्री आ गया, तो एक घंटे में 15 डिग्री घूमेगी। तो एक डिग्री कितने मिनट में घूमेगी, तो एक डिग्री घूमती है 4 मिनट में, यानी पृथ्वी जो है अपनी धुरी पे 4 मिनट में एक डिग्री घूम जाती है और एक मिनट घूमेगी चार सेकंड में। अब ये एक मिनट चार सेकंड क्या मतलब हुआ? ये जो मिनट यहाँ बात कर रहा हूं मैं आपसे, ये एंगल की बात कर रहा हूं। एक तो डिग्री, मिनट, ये एंगल भी आते हैं और एक समय है। दूसरी साइड जो है, ये जो साइड है हमारी, ये डिग्री है, तीन सौ साठ डिग्री, पंद्रह डिग्री, एक डिग्री, एक मिनट, ये सारा एंगल वाला टाइम है। और ये चौबीस घंटे, एक घंटा, चार मिनट, चार सेकंड, ये सारा समय वाला टाइम है, मिनट से है, समय वाला टाइम हमारा है। तो तीन सौ साठ डिग्री घूमती है चौबीस घंटे में, पंद्रह डिग्री घूमती है एक घंटे में, दस एक डिग्री घूमती है चार मिनट में, तो एक मिनट में चार सेकंड में घूम जाएगी। तो कहने का मतलब यह है, जो हमारा 82 डिग्री 32 मिनट्स ईस्ट का हमारा जो लॉन्गिट्यूड है, इसको अगर हम देखें तो चार से मल्टीप्लाई करें तो ये तीन सौ एक डिग्री है, तो चार मिनट को मल्टीप्लाई करेंगे तीन सौ अट्ठाईस मिनट हो गया। बत्तीस मिनट को हम चार सेकंड से अप्लाई करेंगे तो एक सौ अट्ठाईस सेकंड हो गया। तो कुल मिला के तीन सौ तीस मिनट हो गया, यानी पांच घंटे तीस मिनट का हमारा टाइम डिफरेंस है जीएमटी से, ग्रीनविच मीन टाइम से, इंग्लैंड से, जहां हमारा इंग्लैंड में ग्रीनविच मीन टाइम की लेबोरेटरी बनी हुई है, थेम्स के पास में ही है, आप कभी जाएं तो वहां देख सकते हैं ग्रीनविच मीन टाइम, वहाँ लेबोरेटरी है। तो उससे हमारा टाइम डिफरेंस जो है फाइव आवर्स थर्टी मिनट्स है। वही एक ऐसा स्टैंडर्ड टाइम है ग्रीनविच मीन टाइम, जिससे हर देश का टाइम का लिया जाता है। तो मेन जो जगह का टाइम है वो ग्रीनविच मीन टाइम है। ग्रीनविच मीन टाइम से ही सब लोग टाइम डिफरेंस लेते हैं। इंडिया का टाइम का डिफरेंस साढ़े पांच घंटे का है, हमारा टाइम साढ़े पांच घंटे आगे रहता है इंग्लैंड के टाइम से। अब इसमें दो तीन चीजें और इंपॉर्टेंट होती हैं जो वोकेबलरी हैं, एक दिन मान और एक रात्रि मान, उसका भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट यूज होता है आगे जाके। ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि इन चीजों का प्रयोग हम लोग जब ASTROLOGY पढ़ेंगे ठीक से, तो इन चीजों का प्रयोग हम लोग करेंगे कि दिनमान इतना है, रात्रि मान इतना है। तो आपको उस वक्त ये नहीं होना चाहिए कि ये दिनमान तो हमने कभी सुना ही नहीं या रात्रि मान तो हमने कभी सुना ही नहीं। थोड़ा थोड़ा आइडिया रहना चाहिए कि हाँ दिनमान हमने सुना है, रात्रिमान हमने सुना है। इतना आइडिया अगर भी आपको है तो आप गूगल पे कभी भी कहीं भी चेक कर सकते हैं कि दिनमान का मतलब क्या है, रात्रिमान का मतलब क्या है। ऐसा कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है इसके अंदर। बट फिर भी दिनमान क्या, क्या मतलब है इसका कि सूर्योदय का समय, यानी जब सूर्य उदय हुआ वो समय नोट कर लीजिए। मान लीजिए छह बजे उदय हुआ, आपने नोट कर लिया। सूर्यास्त का समय, सूर्य सूर्यास्त कितने बजे हुआ वो समय नोट कर लीजिए। शाम को सात बजे हुआ या शाम को छह बजे हुआ, वो समय आपने नोट कर लिया। तो जब दिनमान हमारा जो है वो कैसे है, वो सूर्यास्त का समय से आप सूर्योदय के समय को घटा दीजिए।
सूर्यास्त के समय से सूर्योदय समय घटा दीजिए। अगर छह बजे ही सूर्योदय हुआ है और छह बजे ही सूर्य अस्त हुआ है तो बारह घंटे का समय हो गया, यानी बारह घंटे हमारा दिनमान हो गया। इसी प्रकार से रात्रिमान क्या है हमारा? रात्रिमान भी सेम चीज है। रात्रिमान में भी हमने वही लेना है कि हमारा सूर्यास्त कितने बजे हुआ और नेक्स्ट डे सूर्योदय कितने बजे हुआ, तो उसको माइनस कर देना है। तो वो माइनस करके हमारा टोटल मिला के हमारा रात्रि माना जाएगा। या यूं कहें कि जो दिनमान हमारा है तो चौबीस में से माइनस कर दीजिए, क्योंकि हमारा टोटल जो समय है वो चौबीस घंटे का होता है, तो ट्वेंटी फोर में से माइनस कर दीजिए तो वो रात्रि माना जाएगा। तो ये दिनमान और रात्रिमान दो ट्रिक्स हैं जो सूर्योदय और सूर्यास्त से होती हैं। जो सूर्योदय और सूर्यास्त के बीच का समय है वो दिनमान, सूर्यास्त से सूर्योदय का समय जो है वो रात्रिमान। अब आता है ईस्ट काल। ईस्ट काल का भी प्रयोग बहुत मिलता है इसके अंदर। ये बहुत छोटी छोटी चीजें मैं आपको बता रहा हूं जो आगे इस्तेमाल में आएंगी। अभी समझ में ना आए तो बिल्कुल वरी मत कीजिएगा, क्योंकि इनका अभी कुछ भी इस्तेमाल नहीं है। जब दोबारा आएंगी इस्तेमाल में तो मैं दोबारा आपको बताऊंगा इन चीजों के बारे में। लेकिन अभी इतना बस आप समझ लीजिए कि कोई इष्टकाल नाम की चीज है, ताकि उस समय जब आप सुने इष्टकाल तो आपको अनजाना सा महसूस, अनजानापन महसूस ना हो, आपको लगे कि हाँ ये चीज मैंने सुनी हुई। इष्टकाल क्या है? सूर्योदय होने के बाद किसी भी घटना के होने तक का समय इष्टकाल कहलाता है। जैसे किसी सूर्योदय छह बजे हुआ और किसी बच्चे का जन्म एक बजे रात को हुआ, तो इष्टकाल हुआ उन्नीस घंटे, यानी उन्नीस घंटे बाद। सूर्योदय के बाद से कोई घटना घटती है, उसका जो डिफरेंस है that is called इष्टकाल। तो सूर्योदय होने के बाद किसी भी घटना के होने के तक का समय इष्टकाल कहलाता है। तो ये इष्टकाल हम लोग इस्तेमाल करते हैं कि भाई इष्टकाल क्या है। बच्चे का जन्म तो हमने देख लिया, छह बजे का, आठ बजे का जन्म है, छह बजे सुबह सूर्योदय हुआ है, तो दो घंटे इष्टकाल हो गया कि दो घंटे का इष्टकाल है। तो ऐसे करके हम लोग इसको इष्टकाल को निकालते हैं। और इसके नीचे ये घटी विपल हम लोगों ने दिए हुए हैं। ये घटी विपल की भी बड़ी उपयोग होता है ASTROLOGY में, या यूं कहें हाँ ASTROLOGY में ही, क्योंकि आगे जाके कुछ जगह पे घटी और विपल नाम से ही चीजें होती हैं। लेकिन आज की डेट में सॉफ्टवेयर के होने की वजह से ये चीजें इतनी सिंप्लीफाई हो गई हैं कि आपको घटी विपल की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन फिर भी कहीं कहीं शास्त्रों में, जैसे बृहद पराशर होरा शास्त्र है या जो भी इससे रिलेटेड शास्त्र हैं, बृहद जातक है, सारावली है, उसमें कई जगह पे घटी और पल का वर्णन होता है। तो आप घटी और पल को कोई अलग से महसूस ना करें कि ये क्या चीज आ गई अचानक से ASTROLOGY के अंदर, वो मैं इसलिए आपको बता रहा हूं। लेकिन normal day to day use के अंदर आपका इतना इस्तेमाल घटी पल का नहीं होगा। तो घनवर घटी पल जो होता है, मतलब एक घंटे में ढाई घटी होती है। ये ASTROLOGY की लैंग्वेज होती है, घटी पल। एक घंटे में ढाई घटी होती है, एक घटी में साठ पल होते हैं। ये आप इसको याद कर लीजिएगा। एक घंटे में ढाई घटी होती है, एक घटी में साठ पल होते हैं, यानी एक घटी में चौबीस मिनट होते हैं टोटल।
एक मिनट में ढाई पल होते हैं और एक सेकंड में ढाई विपल होते हैं। तो इस तरीके से घंटों को मिनट में बदलकर 24 से भाग देने पर आपका इष्टकाल आ जाता है। तो यही एक सिंपल सा प्रिंसिपल है कि कैसे आप घटी पल विपल निकालें। तो एक घंटे में ढाई घटी, कोई पूछ रहा है कि भाई पाँच घटी है तो मतलब दो घंटे हो गए, सिंपल प्रिंसिपल है, क्योंकि एक घंटे में ढाई घटी होती है। तो घटी में चेंज करना हो घंटों को तो आप चेंज कर सकते हैं। चार घंटे है तो चार घंटे को घटी में चेंज करना है तो चार इंटू ढाई मल्टीप्लाई कीजिए, आप उसको चेंज कर दीजिए घटी के अंदर, तो कहेंगे दस घटी है भाई, इसके अंदर दस घटी का टाइम हो गया ये वाला। तो घटी विपल के अंदर भी टाइम आप बता सकते हैं किसी बच्चे का, अगर उसका समय चार बज के दस मिनट है या छह बज के दस मिनट का समय है या छह जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है उसका, उसको घटी पल में चेंज करना चाहते हो आप, तो छह घंटे हो गया, छह बजे हो गया, छह घंटे हो गया, छह घंटे को घटी में चेंज कर लीजिए, उस बाकी उसको पल विपल वगैरह में चेंज कर लीजिए और घटी विपल में अपना टाइम बता दीजिए आप। तो वो चीज यहाँ ईस्ट काल में कहलाती है और ये घटी विपल भी मैंने आपको इसलिए इसके अंदर बताया है। तो यही चीज मैंने इसमें दिखाई है कि ये एस्ट्रोनॉमिकल सिस्टम ऑफ यूनिट है। ये घटी 24 मिनट की हो गई, एक विघटी पॉइंट फोर सेकंड की हो गई। ये आप इसको आप याद कर सकते हैं। एक पल के अंदर 60 विपल होते हैं, यानी पॉइंट फोर मिनट्स होते हैं। एक विपल में पॉइंट फोर सेकंड होती हैं। एक मुहूर्त में दो घटी होती हैं, 48 मिनट का एक मुहूर्त होता है। हम लोग कहते हैं, आप शादी ब्याह में अक्सर सुनेंगे, लोग कहते हैं कि भाई मुहूर्त निकला जा रहा है। ये मुहूर्त क्या होता है? मुहूर्त भी एक टाइम है, एक ड्यूरेशन है। वो ड्यूरेशन कितनी है? 48 मिनट्स की, ढाई घंटे, दो घंटे की ड्यूरेशन है। एक घंटे 24 मिनट के बराबर होती है, दो घंटे की ड्यूरेशन है मुहूर्त, और ढाई घंटे की ड्यूरेशन है एक घंटा। तो इसलिए दो अड़तालीस मिनट का एक मुहूर्त होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इसके ध्यान रखने से आपको ये सब चीज समझ में आ जाएगी। अब इसमें दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। इसके अंदर एक ग्रहण के बारे में बोला जाता है। लास्ट Astronomy करीब करीब हमारी खत्म ही हो गई है, हमने नॉर्मली सभी चीज समझ ली है। अब ग्रहण के बारे में और समझ लेते हैं। दो तरह के ग्रहण होते हैं, सूर्य ग्रहण और एक चंद्र ग्रहण, सोलर एक्लिप्स और ल्यूनर एक्लिप्स बोलते हैं उनको। अब ग्रह के बारे में बड़ा अजीब रहता है, लोग सुनते हैं भाई ग्रहण है, बाहर मत निकलो, ऐसे तुम बाहर मत जाओ, बासी खाना मत खाओ, या नहाओ या नहाओ मत, मतलब कई सारे की किंवदंतियां इसके लिए मशहूर हैं कि ग्रहण के समय क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। सूतक वर्ड का इस्तेमाल होता है जो ग्रहण से पहले लगते हैं। तो ये सब चीजें बहुत इस्तेमाल होती हैं ASTROLOGY में। अब इनका मैं क्या मतलब आपको बताऊं, यही बताना चाहता हूं कि नॉर्मली ग्रहण के समय जब एक्चुअल ग्रहण हो रहा है उस समय कोई जातक पैदा होता है, तब उसी को हम लोग बोलते हैं कि वो ग्रहण दोष है, एक्चुअल जब जातक पैदा होता है। अब इसमें क्या है कि ग्रहण, सूर्य ग्रहण कैसे बनता है? सूर्य ग्रहण कैसे बनता है? सूर्य ग्रहण बनने के लिए सिंपल सिस्टम है कि सन और अर्थ, पृथ्वी के बीच में, सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा अगर आ जाता है, तो चंद्रमा अगर आ गया, सूर्य पृथ्वी के बीच में अगर चंद्रमा आ गया और तीनों एक प्लेन में आ गए, ये तीनों ये एक प्लेन में आ जाते हैं, एक ही लाइन में आ जाते हैं, एक ही प्लेन में आ जाते हैं, तो क्या होता है कि सूर्य पृथ्वी से, पृथ्वी पर रहने वालों को सूर्य पूरा दिखाई नहीं पड़ता, यानी इस तरह से दिखाई पड़ता है, तो इसको सूर्य ग्रहण बोलते हैं, क्योंकि सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ गया, तो आपके बीच में कोई ऑब्स्टेकल आ गया तो जाहिर सी बात है कि आप पूरी तरह नहीं देख पाओगे उस चीज को, तो सूर्य को पूरी तरह नहीं देख पाते हैं, तो इस तरीके से सूर्य दिखाई पड़ता है, इसको बोलते हैं सूर्य ग्रहण। इसी तरीके से अगर हम लोग देखें चंद्र ग्रहण होता है, चंद्र ग्रहण में क्या होता है कि सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है, सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है, तो वो जो हमारा होता है वो चंद्र ग्रहण होता है। तो दो हमारी चीजें होती हैं, सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण। तो आप ये सब चीजें समझ गए होंगे, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, और यही मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।